एक पागल के हाथ में किताब देखकर डॉक्टर ने कहा, भाई ये क्या है? पागल ने कहा, ये आपको ही दिखाने लाया हूँ। ये पाँच सौ पन्नों की किताब मैंने लिखी है। डॉक्टर बोले, पाँच सौ पन्नों पर तुमने लिखा क्या है? पागल बोला, पहले पन्ने में लिखा है, एक राजा घोड़े पर चढ़कर जंगल की ओर चला और अंतिम पन्ने पर लिखा है कि वह जंगल पहुँच गया। डॉक्टर बोले अच्छा और बीच के पन्नों पर क्या लिखा है? पागल बोला, तबड़क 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 तबड़क। डॉक्टर बोले, अरे वाह, लेकिन तुम्हारी ये किताब पढ़ेगा कौन? पागल बोला, व्हाट्सएप पर डाल दूँगा, वहाँ पागलों की कमी थोड़े ही है। एक तो अभी भी पढ़कर हंस रहा है और कुछ देर बाद इसके कुछ और दोस्त भी पढ़ेंगे। चिंकी और पिंकी बहुत दिनों बाद मिली। पिंकी बोली, तेरा पति तो बड़ा अच्छा है, शॉपिंग कराने भी ले जाता है। चिंकी बोली, हाँ, और तेरा पति? पिंकी बोली, मेरा पति तो उल्लू है। चिंकी बोली, क्यों? पिंकी बोली, उसे बस रात में ही मैं अच्छी दिखाई देती हूँ। बेटी स्कूल से वापस आ रही थी। माँ बोली, लगता है तू हमारा नाम डुबोएगी। बेटी बोली, क्यों माँ, ऐसा क्यों लगा आपको? माँ बोली, वो बंगाली लड़का तेरा हाथ पकड़े हुए था, तूने उसे मना क्यों नहीं किया? बेटी बोली, मैं कैसे मना करती माँ, मुझे बंगाली बोलनी तो आती ही नहीं ना। पति ने नहाने के बाद बाथरूम से आवाज़ लगाई, सुनो जरा तौलिया देना मेरा। पत्नी गुस्से में बोली, आप हमेशा तौलिया के बिना ही क्यों जाते हो? अब नाश्ता बनाऊं या तौलिया दूं? बनियान भी धोकर नल पर टांग देते हो, वो भी मैं उठाऊं? नहाने के बाद वाइपर भी नहीं मारते, कल तो लाइट भी बंद नहीं की थी। गीले गीले पैर लेकर बाहर आते हो और पूरे घर में घूमते हो, फिर उस पर मिट्टी पड़ जाती है और सारा घर गंदा हो जाता है। अपनी काम वाली बाथरूम साफ करने गई, फिसल कर गिर गई और तीन दिन से आई नहीं। कितना बुरा हाल था मेरा काम करके। पति मन में सोचते हुए बोला, तौलिया मांगकर गलती कर दी या फिर शादी करके।